2024 लोकसभा चुनाव से पहले विपक्ष को एकजुट करने की कोशिश तेज हो गई है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और बिहार के सीएम Nitish Kumar पहले से ही विपक्षी एकता की कोशिश में जुटे हुए हैं और अब Sharad Pawar भी सक्रिय हो गए हैं। NCP अध्यक्ष पद से इस्तीफा वापस लेने के बाद पवार और मजबूती के साथ वापसी की तैयारी में जुटे हुए हैं, जिससे बीजेपी के लिए परेशानियां बढ़ सकती हैं। क्या है पूरी खबर, देखिए इस रिपोर्ट में। NCP में खींचतान अब थम चुकी है। Sharad Pawar अध्यक्ष पद से इस्तीफा वापस ले चुके हैं और अब वो एक्शन में दिखाई दे रहे हैं। अपना इस्तीफा वापस लेने के बाद Sharad Pawar बारामती पहुंचे, जहां उन्होंने बीजेपी को हराने की रणनीति पर बयान दिया। उन्होंने कहा कि 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में अगर विपक्ष एकजुट नहीं हुआ तो बीजेपी को हराना मुश्किल हो सकता है। ऐसे में हमें एकजुट होने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि 10-11 महीनों में कई जगहों पर चुनाव होने वाले हैं, लोकसभा चुनाव भी होना है, इसलिए विरोधी दलों के नेताओं से मुलाकात करेंगे, उसके लिए उनसे न्यूनतम साझा कार्यक्रम बनाकर एक साथ लाने की कोशिश करेंगे। Nitish Kumar, अरविंद केजरीवाल के चंद्रशेखर राव, ममता बनर्जी जैसे नेता विपक्ष को एकजुट करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं न्यूनतम साझा कार्यक्रम बनाकर विपक्ष को साथ लाने में हिस्सा लूंगा। विपक्ष को एक साथ साधने की कोशिश में पहले ही बिहार सीएम Nitish Kumar ने कमान संभाल रखी है। इससे पहले Nitish Kumar के नजदीकी देवेश चंद्र ठाकुर महाराष्ट्र में Sharad Pawar और Uddhav thackeray से मिले थे, जिस दौरान नीतीश ने दोनों से फोन पर बात भी की थी। संभावना है कि इस हफ्ते ही अब नीतीश महाराष्ट्र में जाकर खुद पवार और उद्धव से मुलाकात करेंगे और बीजेपी के खिलाफ विपक्ष को एकजुट करने के लिए रणनीति तैयार करेंगे। DB Live ki report.